Hello everyone, Ritu Khanna good life में आपका स्वागत है। मैंने आज Chivda बनाया है और ये एक बहुत ही हेल्दी स्नैक है। घर पर बनाकर आप इसमें अपने स्वाद के अनुसार मसालों का प्रयोग कर सकते हैं और इसको हेल्दी बना सकते हैं। तो आइए हम इसको बनाना शुरू करते हैं। Chivda बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई ली है और उसमें मैं तेल डाल रही हूँ। तेल जब गर्म हो जाएगा तो मैं इसमें डालूँगी वन फोर्थ कप Roasted channa dal। हमने इसको एक से दो मिनट तक फ्राई करना है। हमें इसको ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। इसका कलर हल्का ब्राउन होना चाहिए। ज़्यादा फ्राई होने पर इसका स्वाद और कलर ख़राब हो जाएगा। लाइट ब्राउन कलर की दाल हमने फ्राई कर ली है। साथ में अब मैं इसमें डाल रही हूँ वन फोर्थ कप मूंगफली। इसको भी हमने फ्राई करना है। मूंगफली भी फ्राई हो चुकी है। इसको भी हम निकाल लेते हैं।
हमने मूंगफली को भी निकाल लिया है।
मूंगफली को भी हमने निकाल लिया। अब मैं इसमें डाल रही हूँ वन फोर्थ कप नारियल। नारियल को भी हमने हल्का ब्राउन ही फ्राई करना है। ज़्यादा फ्राई होने पर इसका स्वाद ख़राब हो जाता है। देखिए, नारियल भी फ्राई हो चुका है। अब मैं इसमें डालूँगी वन फोर्थ कप किशमिश। फ्रेंड्स, इन सारी चीज़ों को आप मीडियम आंच पर ही फ्राई करें। ज़्यादा तेज़ आंच पर फ्राई करने से इनका स्वाद ख़राब हो जाएगा। देखिए, हमने इन सब चीज़ों को फ्राई कर लिया है। अब हम एक दूसरा पैन लेंगे। इसमें मैं डाल रही हूँ दो कप Chivda। हमने इसको सूखा ही फ्राई करना है, सॉरी, सूखा ही भूनना है। इसको भी हमने मीडियम आंच पर ही भूनना है। तीन से चार मिनट में ही ये फ्राई हो जाएगा, भुन जाएगा। Chivda भी भुन चुका है। अब पैन के अंदर मैं डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच तेल का। तेल गरम हो जाएगा तो मैं इसमें डालूँगी वन फोर्थ टीस्पून हल्दी, वन टीस्पून नमक, और टू टीस्पून पाउडर शुगर। आप इन मसालों को अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। साथ में कड़ी पत्ता। इन मसालों को हम अच्छे से भून लेंगे। आप इसको और चटपटा बनाना चाहते हैं तो काली मिर्च, लाल मिर्च और चाट मसाला का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मसाला फ्राई हो चुका है। अब मैं इसमें भुना हुआ Chivda डालूँगी। साथ में फ्राई किए हुए सारे ड्राई फ्रूट्स जैसे कि मूंगफली, नारियल, किशमिश, चना दाल। टिश्यू पेपर के ऊपर हमने इनको पहले ही निकाल लिया था। जितना एक्स्ट्रा ऑयल था वो टिश्यू पेपर के ऊपर आ गया। आप इसको टिश्यू पेपर के ऊपर निकाल लें फ्राई करने के बाद, जिससे सारा एक्स्ट्रा ऑयल टिश्यू पेपर के ऊपर आ जाएगा। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए हमारा Chivda बनके तैयार हो चुका है और देखने में भी कितना खूबसूरत लग रहा है। तो हमारा हेल्दी Chivda बनके तैयार है। शाम की चाय के साथ ये एक बहुत ही हेल्दी स्नैक है। जब आप इसे घर पर बनाते हैं तो अपने स्वाद के अनुसार मसालों का और तेल का इस्तेमाल करते हैं, जिससे ये और हेल्दी हो जाता है। तो आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी ऐसी आशा करती हूँ। Thank you.